नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel love for the story में। आज हम मुंशी प्रेमचंद द्वारा रचित कहानी Agni Samadhi के बारे में बात करेंगे। तो आइए सुनते हैं ये अच्छी सी कहानी Agni Samadhi. साधु सत्संगों के सत्संग बुरे भी अच्छे हो जाते हैं, किंतु पयाग का दुर्भाग्य था कि उस पर सत्संग का उल्टा ही असर हुआ। उसे गांजे, चरस और भांग का चस्का पड़ गया, जिसका फल यह हुआ कि एक मेहनती, उद्यमशील युवक आलस्य का उपासक बन बैठा। जीवन-संग्राम में यह आनंद कहाँ। किसी वट-वृक्ष के नीचे धूनी जल रही है, एक जटाधारी महात्मा विराज रहे हैं, भक्तजन उन्हें घेरे बैठे हुए हैं और तिल-तिल पर चरस के दम लग रहे हैं। बीच-बीच में भजन भी हो जाते हैं। मजूरी-धातूरी में यह स्वर्ग कहाँ। चिलम भरना पयाग का काम था। भक्तों को परलोक में पुण्य-फल की आशा थी। पयाग को तत्काल फल मिलता था। चिलमों पर पहला हक उसी का होता था। महात्माओं के श्रीमुख से भगवत् चर्चा सुनते ही वह आनंद से विह्वल हो उठता था। उस पर आत्मविस्मृति-सी छा जाती थी। वह सौरभ, संगीत और प्रकाश से भरे हुए एक दूसरे ही संसार में पहुँच जाता था। इसीलिए जब उसकी स्त्री रुक्मिणी रात के दस-ग्यारह बजे उसे बुलाती तो पयाग को प्रत्यक्ष का क्रूर अनुभव होता। संसार उसे काँटों से भरा हुआ जंगल-सा दिखता, विशेषतः जब घर आने पर मालूम होता कि अभी चूल्हा नहीं जला और चने-चबेने की कुछ फिक्र करनी है। वह जाति भर का था। गांव की चौकीदारी उसकी मीरास थी। दो रुपये और कुछ आने वेतन मिलता था। वर्दी और साफा मुफ्त। काम था सप्ताह में एक दिन थाने जाना, वहां अफसरों के द्वार पर झाड़ू लगाना, अस्तबल साफ करना, लकड़ी चीरना। पयाग रक्त के घूंट पी पीकर ये काम करता, क्योंकि अवज्ञा शारीरिक और आर्थिक दोनों ही दृष्टि से महंगी पड़ती है। आंसू यों पूछते थे कि चौकीदारी में यदि कोई काम था तो इतना ही और महीने में चार दिन के रुपये, दो रुपये और कुछ आने कम न थे। फिर गांव में भी अगर बड़े आदमियों पर नहीं तो नीचों पर रोब था, वेतन पेंशन थी और जब से महात्माओं का संपर्क हुआ तब पयाग के जेब खर्च की मद में आ गई। अतएव जीविका का प्रश्न दिनों-दिन चिंतोत्पादक रूप धारण करने लगा। इन सत्संगों के पहले यह दंपति गांव में मजदूरी करता था। रुक्मिणी लकड़ियां तोड़कर बाजार ले जाती। पयाग कभी आरा चलाता, कभी हल जोतता, कभी पुर हाँकता। जो काम सामने आ जाए उसमें जुट जाता था। हंसमुख, श्रमशील, विनोदी, निर्द्वंद्व मनुष्य था और ऐसा आदमी कभी भूखों नहीं मरता। उस पर नम्र इतना कि किसी काम के लिए नहीं करता।
किसी ने कुछ कहा और वह अच्छा भैया कहकर दौड़ा। इसीलिए उसका गाँव में मान था। इसी की बदौलत होने पर भी दो तीन साल उसे अधिक कष्ट न हुआ। दोनों जून की तो बात ही क्या, जब महतों को यह सिद्धि न प्राप्त थी, जिनके द्वार पर बैलों की तीन तीन जोड़ियाँ बंधती थीं, तो पयाग किस गिनती में था। हाँ, एक जून की दाल रोटी में संदेह न था, परंतु यह समस्या दिन पर दिन विषमतर होती जाती थी। उस पर विपत्ति यह थी कि रुक्मिणी भी अब किसी कारण से उसकी पति परायण, उतनी सेवाशील, उतनी तत्पर न थी। वह उसकी बाचलता में आश्चर्यजनक विकास होता जाता था। अतएव पयाग को किसी ऐसी सिद्धि की आवश्यकता थी जो उसे जीविका की चिंता से मुक्त कर दे। वह निश्चिंत होकर भागवत भजन और साधु सेवा में प्रवृत्त हो जाए। एक दिन रुक्मिणी बाजार में लकड़ियाँ बेचकर लौटी तो पयाग ने कहा, ला कुछ पैसे मुझे दे दे, दम लगा आऊँ। रुक्मिणी ने मुँह फेर कर कहा, दम लगाने की ऐसी चाट है तो काम क्यों नहीं करते? क्या आजकल कोई बाबा नहीं है, जाकर चिलम भरो। पयाग ने त्योरी चढ़ाकर कहा, भला चाहती है तो पैसे दे दे, नहीं तो इस तरह तंग करेगी तो एक दिन कहीं चला जाऊंगा, तब रोएगी। रुक्मिणी अंगूठा दिखाकर बोली, रोए मेरी बला, तुम रहते ही हो तो कौन सोने का कौर खिला देते हो। अब भी छाती फटती है तब भी छाती फाड़ूंगी। तो अब यही फैसला है? हाँ हाँ, कह तो दिया, मेरे पास पैसे नहीं हैं। गहने बनवाने के लिए पैसे हैं और मैं चार पैसे मांगता हूँ तो यों जवाब देती हो। रुक्मिणी तिनक कर बोली, गहने बनवाती हूँ तो तुम्हारी छाती क्यों फटती है? तुमने तो पीतल का छल्ला भी नहीं बनवाया, या इतना भी नहीं देखा जाता। पयाग उस दिन घर न आया। रात को नौ बज गए। तब रुक्मिणी ने किवाड़ बंद कर लिए। समझे गांव में कहीं छिपा बैठा होगा। समझता होगा मुझे मनाने आएगी, मेरी बला जाती है। जब दूसरे दिन भी पयाग न आया तो रुक्मिणी को चिंता हुई। गांव भर छान आई, चिड़िया किसी अड्डे पर न मिली। उस दिन उसने रसोई नहीं बनाई। रात को लौट लेटी भी तो बहुत देर तक आंख न लगी। शंका हो रही थी, पयाग सचमुच तो विरक्त नहीं हो गया। उसने सोचा, प्रातःकाल पत्ता पत्ता छान डालूंगी, किसी साधु संत के साथ होगा, जाकर थाने में रपट कर दूंगी। अभी तड़का ही था कि रुक्मिणी थाने में चलने को तैयार हो गई। किवाड़ बंद करके निकली ही थी कि पयाग आता हुआ दिखाई दिया।
पर ये क्या? वह अकेला न था, उसके पीछे पीछे एक स्त्री भी थी। उसकी छींट की साड़ी, रंगी हुई चादर, लंबा घूंघट और शर्मीली चाल देखकर रुक्मिणी का कलेजा धक से हो गया। वह एक क्षण हतबुद्धि सी खड़ी रही, तब बढ़कर नई सौत को दोनों हाथों के बीच में ले लिया और उसे इस भांति धीरे धीरे घर के अंदर ले चली, जैसे कोई रोगी जीवन से निराश होकर विषपान कर रहा होगा। जब पड़ोसियों की भीड़ छट गई तो रुक्मणी ने पयाग से पूछा, इसे कहाँ से लाए? पयाग ने हंसकर कहा, घर से भागी जाती थी, मुझे रास्ते में मिल गई। घर का काम धंधा करेगी, पड़ी रहेगी। मालूम होता है मुझसे तुम्हारा जी भर गया। पयाग ने तिरछी चितवनों से देखकर कहा, दत्त पगली, इसे तेरी सेवा टहल करने को लाया हूँ। नई के आगे पुरानी को कौन पूछता है? चल, मन जिससे मिले वही नई है, मन जिससे ना मिले वह पुरानी है। ला, कुछ पैसे हों तो दे दे, तीन दिन से दम नहीं लगाया, पैर सीधे नहीं पड़ते। हाँ देख, दो चार दिन इस बेचारी को खिला पिला दे, फिर तो अपने आप ही काम करने लगेगी। रुक्मिणी ने पूरा रुपया लाकर पयाग के हाथ पर रख दिया। दूसरी बार कहने की जरूरत ही न पड़ी। पयाग में चाहे कोई और गुण हो या ना हो, यह मानना पड़ेगा कि वह शासन के मूल सिद्धांतों से परिचित था। उसने भेद नीति को अपना लक्ष्य बना लिया था। एक मास तक किसी प्रकार की विघ्न बाधा न पड़ी। रुक्मिणी अपनी सारी चौकड़ियाँ भूल गई। बड़े तड़के उठती, कभी लकड़ियाँ तोड़कर, कभी चारा काटकर, कभी उपले पात कर बाजार ले जाती। वहाँ जो कुछ मिलता उसका आधा तो पयाग के हत्थे चढ़ा देती, आधे में घर का काम चलता। वह सौत को कोई काम न करने देती। पड़ोसी पड़ोसियों से कहती, बहन सौत है तो क्या, तो अभी कल की बहुरिया, दो चार महीने भी आराम से न रहेगी तो क्या याद करेगी। मैं तो काम करने को हूँ ही। गांव भर में रुक्मिन के सील स्वभाव का बखान होता था, पर सत्संगी घाघ पयाग सब कुछ समझता था और अपनी नीति की सफलता पर प्रसन्न होता था। एक दिन बहू ने कहा, दीदी अब तो घर में बैठे बैठे जी ऊबता है, मुझे भी कोई काम दिला दो। रुक्मिणी ने स्नेह सिंचित स्वर में कहा, क्या मेरे मुंह पे कालक पुतवाने पर लगी हुई है? भीतर का काम किए जा, बाहर के लिए मैं हूँ ही। बहू का नाम कौशल्या था, जो बिगड़कर सीलिया हो गया था। इस वक्त सीलिया ने कुछ जवाब न दिया, लेकिन वह लौंडियों की दशा अब उसके लिए असहाय हो गई थी। वह दिन भर घर का काम करते करते मरे, कोई नहीं पूछता। रुक्मिणी बाहर से चार पैसे लाती है तो घर की मालकिन बनी हुई है। अब सिलिया भी मजूरी करेगी और मालकिन का घमंड तोड़ देगी। पयाग पैसे का यार है, यह बात उससे अब छुपी न थी। जब रुक्मिन चारा लाकर बाजार चली गई तो उसने घर की टट्टी लगाई और गांव का रंग ढंग देखने के लिए निकल पड़ी। गांव में ब्राह्मण, ठाकुर, कायस्थ, बनिए सभी थे। सिलिया ने सील और संकोच का कुछ ऐसा स्वांग रचा कि सभी स्त्रियां उस पर मुग्ध हो गईं।
किसी ने चावल दिया, किसी ने दाल, किसी ने न पूछा। नई बहू की आवभगत कौन न करता। पहले ही दौर में सिलिया को मालूम हो गया कि गाँव में पीसनहारी का स्थान खाली है और वह इस कमी को पूरा कर सकती है। वह यहाँ घर से लौटी तो उसके सिर पर गेहूँ से भरी हुई एक टोकरी थी। पयाग ने पहर रात से ही चक्की की आवाज़ सुनी तो रुक्मणी से बोला, आज तो सीलिया अभी से पीसने लगी। रुक्मणी बाजार से आटा लाई थी। अनाज और आटे के भाव में विशेष अंतर था। उसे आश्चर्य हुआ कि सीलिया इतना सवेरे क्या पीस रही है। उठकर कोठरी में आई तो देखा कि सीलिया अंधेरे में बैठी कुछ पीस रही है। उसने जाकर उसका हाथ पकड़ लिया और टोकरी को उठाकर बोली, तुझसे किसने पीसने को कहा, किसका अनाज पीस रही है? सीलिया ने निसंक होकर कहा, तुम जाकर आराम से सोती क्यों नहीं? मैं पीसती हूँ तो तुम्हारा क्या बिगड़ता है? चक्की की घुमर झुमर भी नहीं सही जाती, लाओ टोकरी दे दो। बैठे बैठे कब तक खाऊँगी, दो महीने तो हो गए। अरे मैंने तो तुमसे कुछ नहीं कहा। तुम कहो चाहे ना कहो, अपना धर्म भी तो है कुछ। तू अभी यहाँ के आदमियों को नहीं जानती सिलिया, आटा तो पिसाते सबको अच्छा लगता है, पैसे देते रोते हैं। किसका गेहूँ है, मैं सवेरे उस पर सिर पर पटक आऊँगी। सीलिया ने रुक्मिन के हाथ से टोकरी छीन ली और बोली, पैसे क्यों ना देंगे, कुछ बेगार करती हूँ। तू ना मानेगी, तुम्हारी लौंडी बनकर न रहूँगी। यह तकरार सुनकर पयाग भी आ पहुँचा और रुक्मणी से बोला, काम करती है तो करने क्यों नहीं देती? अब क्या जन्म भर बहुरिया ही बनी रहेगी? हो गए दो महीने। तुम क्या जानो, नाक तो मेरी कटेगी। सीलिया बोल उठी, तो क्या कोई बैठे खिलाता है? चौका बर्तन झाड़ू बहारू रोटी पानी पीसना कूटना यह कौन करता है? पानी खींचते खींचते मेरे हाथों में गड्ढे पड़ गए हैं, मुझसे अब सारा काम न होगा। पयाग, तो तू ही बाजार जाया कर, घर का काम रहने दे, रुक्मिणी कर लेगी। रुक्मिणी ने आपत्ति की, ऐसी बात मुंह से निकालते लाज नहीं आती? तीन दिन की बहुरिया बाजार में घूमेगी तो संसार क्या कहेगा? सीलिया ने आग्रह करके कहा, संसार क्या कहेगा, क्या कोई ऐब करने जाती हूँ? सीलिया की डिग्री हो गई, आधिपत्य रुक्मिणी के हाथ से निकल गया। सीलिया की अमलदारी तो गई, जवान औरत थी। गेहूं पीसकर उठी तो औरों के साथ घास छीलने चली गई। इतनी घास छीली कि सब दंग रह गई। गट्ठा उठाए न उठता था। जिन पुरुषों को घास छीलने का बड़ा अभ्यास था उनसे भी उसने बाजी मार ली। यह गट्ठा बारह आने का बिका। सीलिया ने आटा, चावल, दाल, तेल, नमक, तरकारी, मसाला सब कुछ लिया और चार आने बचा भी लिए।
रुक्मिणी ने समझ रखा था कि सीलिया बाजार से दो चार आने पैसे लेकर लौटेगी तो उसे डांटूँगी, दूसरे दिन से फिर बाजार जाने लगूँगी, फिर मेरा राज्य हो जाएगा। पर यह सामान देखे तो आँखें खुल गईं। पयाग खाने बैठा तो मसालेदार तरकारी का बखान करने लगा। महीनों से ऐसी स्वादिष्ट वस्तु मयस्सर न हुई थी, बहुत प्रसन्न हुआ। भोजन करके वो बाहर जाने लगा तो सीलिया बरोठे में खड़ी मिली। बोला, आज कितने आने मिले हैं? बारह आने मिले थे, सब खर्च कर डाले, कुछ बचे हों तो मुझे दे दो। सीलिया ने बचे हुए चार आने पैसे दे दिए। पयाग पैसे खनखनाता हुआ बोला, तूने तो आज मालामाल कर दिया। रुक्मणी तो चार पैसे में ही टहला टाल देती थी। मुझे गाड़ कर रखने थोड़े ही हैं, पैसे खाने पीने के लिए हैं कि गाड़ने के लिए। अब तू ही बाजार जाया कर, रुक्मिणी घर का काम करेगी।